हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त नेहा और लेकर आई हूं आपके लिए फिर से एक न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में हम B.Ed notes के बारे में पढ़ रहे हैं। B.Ed notes की आज हमारे जो चल रहा है उसमें आप चल रहा है हमारी ब्रिटिश शिक्षा के, ब्रिटिश काल की शिक्षा के बारे में हम पढ़ रहे हैं। उससे रिलेटेड जितनी भी वीडियो डाली हैं सभी आपको लिंक में या आई बटन में मिल जाएंगी, या आप मेरी प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं, उस पर भी आपको B.Ed notes से रिलेटेड सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी। तो जो लोग भी चैनल पर भी फर्स्ट टाइम आए हैं, वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel sociology notes, जहां पर आपको मिलती हैं sociology notes से related proper videos and B.Ed notes से रिलेटेड प्रॉपर वीडियोज़। तो चैनल पर आपको B.Ed notes से रिलेटेड 47 या 48 के आसपास आपको वीडियोज़ मिल जाएंगी, जिसमें आपको डेवलपमेंट ऑफ एजुकेशनल सिस्टम की वीडियोस मिलेंगी और लर्निंग की भी वीडियोस मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। देखिए, आज की जो हमारी वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं B.Ed में, Ctet में, या जो भी आप शॉर्ट क्वेश्चंस करते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा है, प्राच्य पाश्चात्य पश्चात्य विवाद, ठीक है। तो सन 1813 के आज्ञा पत्र की फोर्टी थ्रीवीं धारा में भारतीय की शिक्षा का उत्तरदायित्व कंपनी पर रखा गया, ठीक है, तथा उसे प्रतिवर्ष शिक्षा पर एक लाख रुपए की राशि व्यय करने का आदेश दिया। परंतु धारा में यह शब्द यह स्पष्ट नहीं किया गया कि यह धनराशि किस प्रकार की शिक्षा पर व्यय की जाएगी। जैसा कि आपने हमारी लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक आज्ञा पत्र जारी किया गया था भारत की शिक्षा को लेकर, और ये ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि जो ब्रिटिश कंपनी थी उसके लिए ये बनाया गया था। उस आज्ञा पत्र में लिखा गया था कि आपको भारत में जो भी शिक्षा का दायित्व लेगा उसको एक लाख रुपए व्यय करने होंगे हमारी शिक्षा पर, ठीक है। लेकिन उस चीज, उस लेटर में ये स्पष्ट नहीं किया गया कि ये जो धनराशि होगी वो किस प्रकार की शिक्षा पर व्यय की जाएगी, उच्च शिक्षा पर या प्राथमिक शिक्षा पर या कैसी शिक्षा पर ये व्यय की जाएगी, यानी कि स्पेंड की जाएगी। तो प्राच्य शिक्षा पर या पाश्चात्य शिक्षा पर, यानी कि पाश्चात्य शिक्षा पर या प्राच्य शिक्षा पर, इस प्रश्न को लेकर कंपनी कर्मचारियों में विवाद खड़ा हो गया। तो जो विवाद का कारण बना वो ये था कि किस प्रकार की शिक्षा पर ये जो रुपए होंगे वो खर्च किए जाएंगे। तो ये प्रश्न को लेकर कंपनी कर्मचारी में विवाद खड़ा हो गया तथा इस विवाद में दो वर्ग में प्राच्य विवादवादी और पाश्चात्यवादी दो ग्रुप बन गए। विवाद का मुख्य कारण क्या था, अब आप कारण देख लीजिए। विवाद का मुख्य कारण आज्ञा पत्र की सैतालीसवीं धारा में वर्णित दो शब्द, तैतालीसवीं धारा में वर्णित, सॉरी फ्रेंड्स ये तैतालीसवीं है, यानी कि फोर्टी थ्रीवीं धारा में वर्णित दो शब्द साहित्य एवं भारतीय विद्वान थे। प्राच्य एवं पाश्चात्यवादी इन दोनों शब्दों की व्याख्या अपने अपने ढंग से की। मतलब एक तो साहित्य को मानने वाले थे, ठीक है, एक साहित्य एवं भारतीय विद्वान थे और एक में बाहर के जो शिक्षा से रिलेटेड लोग थे वो थे। इन दोनों शब्दों की व्याख्या अपने अपने ढंग से की। प्राच्यवादी साहित्य में अरबी व संस्कृत साहित्य को स्थान देते थे तथा विद्वानों ने इस साहित्य को जानने वाले भारतीय विद्वानों को लेते थे। मतलब जो इन साहित्य को अच्छे से समझता पड़ता है ऐसे विद्वानों को उसमें इंक्लूड किया गया था। पाश्चात्यवादी अंग्रेजी साहित्य तथा विद्वानों में अंग्रेजी साहित्य के विद्वानों को लेते थे। तो प्राच्यवादी इस वर्ग में कंपनी के पुराने एवं अनुभवी कर्मचारी Warren Hastings, Jonathan Duncan, Lord Minto इस नीति के समर्थक थे। इस नीति को बंगाल की लोक शिक्षा नीति का समर्थन प्राप्त था। साहित्य से इनका अर्थ तथा भारतीय विद्वान का अर्थ भारतीय साहित्य के विद्वान से था। ठीक है, ये चाहते थे, ये क्या चाहते थे? भारत में भारतीय भाषाओं संस्कृत, अरबी, हिंदी के माध्यम से शिक्षा दी जाए। दूसरा, भारत में भारतीय साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान की शिक्षा दी जाए। उच्च उदारवादी भारतीयों को पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान का सामान्य ज्ञान कराने के भी पक्ष में थे, परंतु इस संबंध में इनके अपने अपने मत हैं। भारत की हित की दृष्टि से सोचने वालों का तर्क था कि भारत की अपनी संस्कृति होती है तथा इस संस्कृति की रक्षा के लिए उसकी भाषा एवं साहित्य की शिक्षा देना आवश्यक है। ठीक है, उनका कहना था कि जो हमारी भारत की जो संस्कृति है उसकी शिक्षा बच्चों को जरूर देनी चाहिए। निम्नलिखित तर्क थे कि प्रिंसेस का तर्क था, प्रिसेप का तर्क था कि भारतीय पाश्चात्य भाषा, दर्शन, साहित्य और ज्ञान विज्ञान की शिक्षा प्राप्त करने योग्य नहीं है। वो ये कह रहे थे कि जो भारतीय हैं वो पाश्चात्य भाषा यानी कि दर्शन, साहित्य और ज्ञान विज्ञान की शिक्षा प्राप्त करने योग्य ही नहीं है, वो, वो ये मानते थे। विल्सन का तर्क था कि भारत में पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान की शिक्षा देने से भारत में अंग्रेजों का विरोध हो सकता है। कुछ विद्वानों का तर्क था कि भारतीय पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान, भाषा, साहित्य आदि का ज्ञान प्रदान करने करके यूरोपियों के समकक्ष हो जाएँगे। कुछ अन्य विद्वानों का तर्क था कि भारतीय पाश्चात्य भाषा, साहित्य, ज्ञान विज्ञान का ज्ञान प्राप्त करके जागरूक हो जाएँगे और भारत में अंग्रेजी शासक को उखाड़ देंगे। ठीक है, कुछ विद्वानों का ये भी तर्क था। फिर देखते हैं कि हम पाश्चात्यवादी, इस वर्ग में कंपनी के युवा कर्मचारी जो 1813 के आज्ञा पत्र में साहित्य शब्द का अर्थ पाश्चात्य साहित्य से लेते थे और भारतीय विद्वान का अर्थ पाश्चात्य साहित्य के भारतीय विद्वान से लेते थे, ये चाहते थे कि भारतीय की शिक्षा का माध्यम अंग्रेज़ी हो और भारतीयों को पाश्चात्य भाषा एवं साहित्य का ज्ञान कराया जाए। कुछ कट्टरवादी ईसाई धर्म की शिक्षा अनिवार्य करने के पक्ष में थे। भारतीय हित की दृष्टि से सोचने वालों में राजा राम मोहन राय का तर्क था कि इस शिक्षा से भारतीय आधुनिकतम ज्ञान विज्ञान से परिचित हो सकेंगे और अपनी उन्नति करेंगे। ब्रिटेन की दृष्टि से सोचने वालों का तर्क था कि भारत में पश्चिमी संस्कृति का विकास किया जा सके, कंपनी के शासन कार्य के लिए पढ़े लिखे कनिष्ठ कर्मचारी तैयार किए जा सकें, भारत में अंग्रेज़ परस्त लोग तैयार किए जाएँ और जो जन्म से ही भारतीय होंगे परंतु विचारों से वो अंग्रेज़ होंगे। भारत में ब्रिटिश शासन की जड़ें मज़बूत होंगी। परिणाम इस प्रकार प्रा, प्राच्य एवं पाश्चात्य विवाद 1834 तक चलता रहा, जिसके कारण कंपनी 20 वर्ष तक अपनी कोई शिक्षा नीति निश्चित नहीं कर पाई। ठीक है, लोगों में यही कंफ्यूजन रहा कि क्या शिक्षा नीति चलाई जाए, कैसे क्या शिक्षा दी जाए और क्या नीति बनाई जाए, मतलब कैसी किन भाषाओं को इसमें इंक्लूड किया जाए। 1813 से लेकर 1833 तक मिशनरियों के शैक्षिक कार्य। बंगाल 1817 में श्री रामपुर में श्री श्री रामपुर कॉलेज की स्थापना की और इसमें पाश्चात्य भाषा साहित्य और ज्ञान विज्ञान की शिक्षा की उचित शिक्षा की उचित व्यवस्था की। 1814 से 1818 के बीच चिनसूरा और इसके आसपास के क्षेत्रों में 26 स्कूल खोल 1820 में शिवपुर में विश्व बिशप कॉलेज की स्थापना की। मुंबई 1815 में लड़कों के लिए एक स्कूल खोला गया। 1824 से 1826 के बीच लड़कियों के लिए नौ स्कूल स्थापित किए गए। डॉक्टर विल्सन ने अठारह में लड़कियों के लिए और 1832 में लड़कों के लिए एक एक स्कूल की स्थापना की। लंदन मिशनरी सोसाइटी में गुजरात और कोंकण क्षेत्रों में आयरिश प्रेस्बिटेरियन मिशनरी सोसाइटी में कठियावाड़ क्षेत्रों में और चर्च मिशनरी सोसाइटी में मुंबई, थाना, नासिक और सूरत में अनेक स्कूल स्थापित किए गए। मद्रास 1815 से 1820 के बीच चर्च मिशनरी सोसाइटी ने 107 स्कूल खोले। ठीक है, 1817 में ईसाई ज्ञान प्रचारक समिति ने नौ स्कूलों की स्थापना की। उपरोक्त स्थानों के अतिरिक्त मिशनरियों ने लुधियाना, जौनपुर, बनारस, आजमगढ़, आगरा, मथुरा, मेरठ और अजमेर में अजमेर में भी स्कूल खोले। राजा राम मोहन राय ने 1813 17 में कलकत्ता हिंदू कॉलेज की स्थापना की, जो आज भी बहुत अच्छे से चलाया जा रहा है। कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना तथा कलकत्ता समाज की भी स्थापना की। हिंदू कॉलेज में बंगाल, संस्कृत, अंग्रेज़ी, इतिहास, भूगोल, गणित और ज्योतिषी विषयों की शिक्षा का प्रबंध किया तथा शिक्षा का माध्यम अंग्रेज़ी रखा था।
1819 में राजा राम मोहन राय ने कलकत्ता विश्वविद्यालय समाज की स्थापना की, जिसके, जिसने कलकत्ता क्षेत्र में 115 स्कूलों की स्थापना की। इसलिए राजा राम मोहन राय भारत में पूर्ण जागरण के अभिदूत माने जाते हैं, ठीक है। 1818 में जय नारायण घोषाल ने बीस हजार की धनराशि देकर बनारस में जय नारायण स्कूल की स्थापना की। इस क्रम में पंडित गंगाधर शास्त्री ने एक लाख पचास हजार की धनराशि देकर आगरा के संस्कृत कॉलेज को आगरा कॉलेज में बदलवा दिया। यहाँ संस्कृत के साथ साथ पाश्चात्य भाषा और अंग्रेजी भाषा तथा ज्ञान विज्ञान की शिक्षा की उचित व्यवस्था की गई, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था प्राच्य और पाश्चात्य वाद विवाद के बारे में। तो ये चैप्टर का जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, प्राच्य और पाश्चात्य विवाद का कारण क्या था, इस तरह से क्वेश्चन बना के पूछा जाता है, क्या कारण था और क्यों ये कारण बना था, किस वजह से हुआ था, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर हम तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई तो उसको लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए, उसको आगे जरूर फॉरवर्ड कीजिए ताकि और लोगों की भी हेल्प हो पाए। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के शैक्षिक कार्य के बारे में, तो इस वीडियो को देखना बिल्कुल भी मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.